हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका my YouTube channel पर। आज हम आपको बताएंगे prostate यानी gadud kya hota hai, यह कैसे हो जाता है। चलिए जानते हैं इसके कारण, लक्षण, उपचार और बचाव सहित पूरी जानकारी। चलिए बात करते हैं विस्तार से। prostate ग्रंथि पुरुषों में पाई जाने वाली एक छोटी ग्रंथि है जो अखरोट के आकार की होती है। यह केवल जो है पुरुषों में ही पाई जाती है, जो मानव शरीर में पेनिस और मूत्राशय के बीच में होती है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, जो मूत्रमार्ग नली को चारों ओर से घेरे रखती है, जिसको हम सामान्य भाषा में gadud भी कहते हैं। बात करें तो prostate ग्रंथि पुरुषों में वीर्य के उत्पादन में मददगार होती है। यह गाढ़े सफ़ेद तरल पदार्थ का निर्माण करती है, जिसे prostate स्पेसिफिक एंटीजन नामक एक खास प्रोटीन द्वारा बनाया जाता है। यह तरल पदार्थ अंडकोश द्वारा बनने वाले शुक्राणुओं के साथ में मिलकर सीमन बनाता है। इसके अलावा बात करें तो prostate बढ़ती उम्र से जुड़ी एक सामान्य स्थिति है, जो 50 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों में यह समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। चलिए बात करते हैं कारण की। क्या होता है कि जब मूत्र मार्ग नली मूत्राशय से prostate के माध्यम से पेनिस के अंत तक पहुंचती है, जब यूरिन करते हैं तो जो है यूरिन इसी prostate के माध्यम से होकर गुजरता है। जब किसी कारणवश prostate में इन्फेक्शन, सूजन या prostate के बढ़ जाने की वजह से यूरिनरी ब्लैडर की दीवारों पर काफ़ी दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से बाथरूम करने में समस्या, बाथरूम रुक रुक कर या बाथरूम आना बंद हो जाता है, जिसकी वजह से जो है बाथरूम से जुड़ी समस्याएं पैदा हो जाती है। चलिए बात करते हैं सिम्टम्स की। इस तरह की समस्या होने पर क्या-क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं। पेशाब रुक रुक कर आना, पेशाब की इच्छा होने पर पेशाब पास नहीं होना, पेशाब में पस या खून आना, इसके अलावा बाथरूम में जलन और दर्द होना, और जो है इसके अलावा पेशाब रोकने में अक्षमता और जो है बाथरूम जो है बूंद बूंद कर कर आना, इस तरह के लक्षण जो हैं दिखाई देते हैं। ये बात करते हैं डायग्नोस की। इसकी पुष्टि करने के लिए कुछ ब्लड जांचें कराई जाती हैं, जैसे K F T, C B C, ultrasound और यूरिन जांच कराई जाती है, जिससे हमें यह पता चलता है कि जो है हमारा prostate है किस स्थिति में है। चलिए बात करते हैं ट्रीटमेंट की। इस तरह की समस्या होने पर क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है। यह प्रॉब्लम होने पर घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसका इलाज जो है संभव है। इसमें जो है कुछ टैबलेट प्रेस्क्राइब की जाती हैं। टैबलेट वेल्टम प्लस, जिसमें टेमसुलोसिन साल्ट होता है, जो prostate के जो है आकार को बढ़ने से रोकती है। इसके अलावा tablet finasteride one M G, five M G, रोगी को प्रिस्क्राइब की जाती है। और जो है इसके अलावा टैबलेट पायरोडियम दो सौ एम जी जलन, दर्द और बार बार पेशाब आने जैसी समस्याओं में टैबलेट जो है रोगी को दी जाती है। और इसके अलावा जो है पेंटो फोर्टी टैबलेट सुबह शाम खाली पेट दी जाती है। बाकी रोगी की कंडीशन पर डिपेंड करता है कि उसको किस तरह का ट्रीटमेंट देना है। ज़्यादा समस्या होने पर अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें और कोई भी दवाई लेने से पहले यूरोलॉजी डॉक्टर की ज़रूर सलाह लें क्योंकि इन दवाओं के साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं प्रिकॉशंस की। इसमें तनाव ना लें, चिकनाई युक्त खाना, फास्ट फूड, मसालेदार चीज़ों से दूर रहें, तंबाकू और जो है पान, गुटखा, अल्कोहल जैसी चीज़ों से जो है दूर रहें और जो है इसके अलावा प्रतिदिन व्यायाम करें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ, हरे पत्तेदार सब्जियां, संतुलित आहार और फल, ताज़े फलों का सेवन करें। ये सब आप फॉलो करें। इस तरह आप जो है prostate के जोखिम को कम कर सकते हैं। I hope आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारी जानकारी से संतुष्ट हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो जो है आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।